नाक्फनी थाना छेतर में शराब पीने को लेकर दो पक्षों के बीच विवाद हो गया दोनों और से जमकर लाठी रंडे चले दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर घर में गुशकर मार पीट बालूट पाट करने का आरोप लगाया है पुलिस ने घायलों का जिल अस्पताल में मैडिकल कराया है रत्ना थाना छेतर के बंगला गाओं की है चौकी पिर्वारी रामपरताप सिंग ने बताया कि शतीस ने महले में ही रहने वाले हरी सिंग से शराब पिलाने को कहा था पैसे ना होने की बात कहते हुए हरी सिंग ने मना कर दिया इसी बात को लेकर उनके बीच मार पीट हो गई उदर शतीस के भाई हरी संकर का कहना है कि हरी सिंग पक्स के 30-40 लोग अचानक उसके घर में गुज गए इन लोगों ने बिना कुछ कहे सुने उनके घर में तोड़ फोल करनी शुरू कर दी विरोध पर शतीस और उसके भाई विनोध बा उसकी पत्मी शीला को जम कर पीटा इस दोरान हमला परोने शतीस की मा लक्षमी के कान से एक कुंडल और नाक से सोने का फूल भी लूट लिया दूसरे पक्स ने भी शतीस पक्स पर मार पीट वा लूट पार्ट करने का आरोप लगाया है पुलिस ने घायल हरी सिंग उसके बेटे और दूसरे पक्स के सतीश तथा उसके भाई विनोध को मेडिकल के लिए जिलस्पताल भेज दिया जिल स्पताल से भी दोनों पक्ष आमने सामने आ गए, शतीस के भाई हरी संकर ने पुलिस पर दूसरे पक्ष से हमराज होने का आरोप भी लगाया, उसका कहना था कि चौकी गएते मगर चौकी पिरवारी ने उनकी तहरीर तक नहीं ली और डांट कर भगा दिया, हरी संकर के अनुसार दूसरे पक्ष का एक विवक बड़े अफसर की गाड़ी का चालाख है, इसलिए पुलिस उसका ही पक्ष ले रही थी, घटना की जानकारे देते हुए घायल शतीस ने बताया, अधर पर हमारा था पांच-छे लोग हो ना है, हमारे दरवाजे पर, मैं बाजार से लोट रही था, हैट्टी पर दारू प्यूवा मिल गया हूँ, तो कहने लगा, गाउंवाले आया रिया, तो मैंने कि अब यह तंद तमीज से बोलो, तो कहने लगा, क्या तंद तमीज ब मैं बाजार का रिया था, हरी शिंग, दुर्गा, हर्पूल, गजिंदर, बग लगा हूं, अट्टी के पास के, हम सेनी में इडिकल के पास, बग लगा हूं, नहीं, कोई विवाज नहीं था, अचा लगी, तो मैं मैं गवने लगी, फिर घर पर जानके हमा मारा था, वो गर बाइब लानके है, पांचे नहीं को बलाके है, और हमारे शोट वाला भाई यह सो रिया था, यह भी नहीं बाहर था, अब दर्वाजे पे तो हमां सब को दवा लिए घर पर आनके हमारे वाइब कूब मारा है, हमारे ममी के कुंडल खींच के लिए यह नाक का फूल गिर गि जो रिए पैस लेकर हमारे शोट Psalm